नमस्कार दोस्तों, आज ग्रह मंत्री अमित्छा ने लोकसभा में दिल्ली विध्यक पर बोलते हुए केजरीवल सरकार पर ब्रश्टाचार के आरोप लगाए, साथ ही विपक्षी दलों के नए गटबंदन इंडिया पर निशाना साथते हुए, ये तक कह दिया कि चाहे कितन भी अलाइंस बना लो, लेकिन प्रधान मंत्री तो नरेंद्र मोधी ही बनेंगे। नया गटबंदन पनाने के अनेक प्रकार होते हैं, विधेत और कानून देश के भले के लिए लेकर आते हैं, इसका विरोध या इसका समर्थन भी देश के और दिल्ली के भले के लिए करना चाहिए, अगर हमारी राज़्विती में थोड़ी स्विक्रूति कम है, तो सब को म एलाना है, दिल्ली का जो होना है वो, जितना भ्रष्टाचार होना है वो, मंतरी कुछ भी करे, मुख्य मंतरी करोडो के बंगले बनाए, मगर हम विपक्स में रहते हुए समर्थन करेगे, क्यूंकि हमें गटबंदन बनाना है, इस तरह से नहीं सोचना चाहिए, मेरी अपी दिल है विपक्स के सदस्यों को कि आप दिल्ली की सोचे एलाइंस की मद सोचे एलाइंस से फायदा नहीं होने वाला है एलाइंस होने के बाद भी पून बहुमत से नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री बनने वाले हैं इसलिए इसलिए ए एलाइंस के कारण जनता के हीतों की बली मत चड़ाइए जनता सब देख रही है एलाइंस करकर आप अगर ऐसा सोते हो एलाइंस करकर आप अगर ऐसा सोते हो कि जनता का विश्वास हासिल कर दिया जाएगा जनता का विश्वास आपको मिला था मगर जीस तरह से दस साल यूपिये ने सासन चलाया बारा लाग करोड के गपले गोटाले करे दिल्ली सरकार के गपले गोश्टाले ब्रश्टाचार को प्रचिन रूप से एलाइंस की गरज के कारण मदद कर रहे हो पूरा देश देख रहा है और पूरा देश चुनाव में इसका हिसाब किताब करेगा यह स्वाभाविक है कि हर कोई मंत्री अपनी सरकार की तारीफ करता है चाहें वो ग्रह मंत्री हो या फिर कोई और हो लेकिन यह जनता तै करेगी कि 2024 के लोग सभा चुनाव में प्रधान मंत्री की गद्दी पर कौन बैठेगा वैसे मौजूदा समय में मनीपूर समेत कई मुद्दे ऐसे हैं जो कि 2024 में बीजेपी के लिए लोग सभा चुनाव की रहा को कठिन भी कर सकते हैं कर दो